Good evening class, good evening Devashish, good evening Vivek, कैसे हैं आप सभी? एक बार फटाफट से सेशन को कर लो ज्वाइन, फटाफट से सेशन कर लो ज्वाइन। एक बार मैं वापस से यहाँ पर लिंक भेज देती हूँ, शेयर कर देती हूँ, इतने आप लोग भी लिंक शेयर कर दो। हाँ जी, तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का SSCtube by oliveboard YouTube channel पे। और हमारे यहाँ पर जो चल रही है वो है विजय रथ सीरीज़, जिसका आज है DAY-10, ठीक है। तो इसमें आज हम क्या करने वाले हैं, इसमें हम करने वाले हैं 50 क्वेश्चनों का महा MOCK TEST, ठीक है। तो फटाफट से एक बार सेशन ज्वाइन कर लो, बहुत ही कम स्टूडेंट्स हैं, फटाफट से ज्वाइन कर लो भाई, इतना टाइम मत लगाया करो, तुम मुझसे भी कहीं ज़्यादा टाइम लगा लगा के आते हो। गुड इवनिंग ट्रैवलिंग छोरा, <laughs> ये कैसा नाम हुआ। गुड इवनिंग, कौन सा टॉपिक होगा? टॉपिक यहाँ पर मिक्स होगा। Sagar good evening, good evening Ajay, Anshika good evening, कैसे हैं आप? फटाफट से एक बार करो सेशन आप सभी ज्वाइन, और उसके बाद में हम करते हैं आज का सेशन यहाँ पर स्टार्ट, ठीक है। तो आज है हमारा DAY-10 विजय रथ सीरीज़ का, और आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे इधर यानी कि <clears throat> सो सॉरी, आजकल गले का प्रॉब्लम चल रहा है।
तो यहाँ पर क्या है कि oliveboard पर आपके लिए CGL 2021 के टीयर 2 के मॉक्स यहाँ पर आपको अवेलेबल हैं। अच्छा, इसमें तुम्हारे मतलब की बात क्या है? तुम्हारे मतलब की ये बात है कि आपको 3 मॉक फ्री मिलेंगे, ठीक है। 3 मॉक हैं आपके लिए एकदम फ्री है। मॉक में क्या क्या होगा, तो मॉक है आपका, क्योंकि टीयर 2 का है तो इंग्लिश और क्वांट का ये मॉक है, ठीक है। इसमें आपको 80 फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे, यानी कि पूरे प्रॉपर, जैसे आपके 200 क्वेश्चन होते हैं ना, ऐसे इंग्लिश में 200 क्वेश्चन, मैथ्स में 100 क्वेश्चन, बिल्कुल आपके टीयर 2 के हिसाब के। और कितने मिलेंगे, 80 मिलेंगे। ये हमारा यहाँ पर क्या है, ये मॉक सीरीज है, ठीक है। इसमें आपको 80 फुल लेंथ मॉक मिलेंगे, 40 मिलेंगे आपको क्वांट के, 40 मिलेंगे इंग्लिश के। कोई रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है, सारे यूनिक क्वेश्चन होंगे सारे मॉक्स में। और जो लोग जाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, मॉक देना चाहते हैं, उनके लिए 3 मॉक फ्री हैं, तो आप लोग ज़रूर दें। कहाँ पर देना है आपको? आपको विजिट करना है oliveboard की वेबसाइट, oliveboard.in website पर आपको विजिट करना है। वहाँ पर जाकर आप इसको दे सकते हैं, इन सारे मॉक्स को दे सकते हैं और आपको एरर फ्री सॉल्यूशन मिलेंगे, यानी कि ऐसा नहीं है कि किसी सॉल्यूशन में कुछ गलत होगा, ठीक है। एकदम एरर फ्री आपको सॉल्यूशन मिलेंगे, यूनिक क्वेश्चन मिलेंगे और आप काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो। और जो लोग अगर आपको देख के लगता है कि हाँ काफ़ी अच्छे मॉक हैं, इससे हमें हेल्प मिलती है, तो आप फिर हज़ार रुपये में एक साल की वैलिडिटी वाला ये CGL 2021 ये मॉक पूरा खरीद सकते हैं। फिलहाल के लिए आप जाइए, 3 मॉक जो आपको फ्री मिले हैं वो ज़रूर दीजिए और ये देखिए कि आपका स्कोर कितना आता है, आपकी रैंक क्या आती है और आप कहाँ स्टैंड करते हैं, ठीक है। एक बार ये ज़रूर देखना कि आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की चल रही है, ठीक है। तो ये मॉक देना मत भूलना। बहुत अच्छे सागर, ये तो बहुत अच्छा स्कोर है। हेलो सुमिता, कैसे हैं आप? हाँ जी अजय, अभी खाना खा के आए हैं। मेरा स्टूडियो कहाँ है? बिल्कुल आपके घर के बगल में, आपको पता ही नहीं चला। ट्रैवलिंग छोरा जी, आपको पता ही नहीं चला, ये कैसे हो गया? गुड इवनिंग गौरव यादव, कैसे हैं? काफ़ी टाइम बाद दिखे हैं। <clears throat> फर्स्ट टाइम आए हैं, I hope आप बार बार आए हमारी क्लास में और ऐसे ही मन लगाते रहे अपनी प्यारी प्यारी बातों से। अरिधि एमटीएस एनालिसिस करिए। अच्छा, तुमने सीजीएल का सीजीएल का नोटिस नहीं पढ़ा था? सीजीएल सीएचएसएल के टाइम पर, सीजीएल के टाइम पर एक नोटिस आया था ssc का, वो शायद तुमने नहीं पढ़ा था। कैंडिडेचर खत्म हो जाएगा जिसने भी, जिस भी स्टूडेंट ने उसके बारे में बात की तो, ठीक है, क्यों रिस्क लेना है। Good evening Parveen, Siddharth good evening, कैसे हैं आप? कहाँ भटक रहे थे ये बताओ पहले तो, कहाँ घूमते फिरते आए हो?
कहाँ भटक रहे थे बच्चा लोग, इतना वक्त क्यों लगा दिया, इतना वक्त कैसे लग गया? जिन्हें नहीं पता एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ फटाफट से। ये आपको मतलब की बात ये है, तीन मॉक आपके लिए फ्री हैं, ठीक है। ये आपको देने कहाँ जाकर, oliveboard डॉट इन की वेबसाइट पर आपको जाके देने हैं। इसमें आपके टीयर टू के लिए मॉक्स हैं, यानी कि इंग्लिश और आपका मैथ्स क्वांट सेक्शन है जो, उसके मॉक्स आपको मिलेंगे। तो ज़रूर जाइए और जाके देखिए कि आपकी रैंक क्या आ रही है और आपकी तैयारी कहाँ पर चल रही है, कितना आप स्कोर कर पा रहे हैं, ठीक है। कहाँ पर जाना है, oliveboard डॉट इन पर। तीन मॉक आपके लिए फ्री है, सबसे मेन बात ये है, ठीक है। तो जाके ज़रूर दीजिए यहाँ पर मॉक आप। नेक्स्ट चीज़ आपको पता है कि oliveboard ऐप डालनी है, इस पर आपको हंड्रेड से भी ज़्यादा एग्जाम के लिए लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, फ्री जी के करंट अफेयर्स मिलेगा और लाइव क्लासेस मिलेंगी प्रैक्टिस सेशन के साथ में। और इसी के साथ आज का सेशन करते हैं शुरू। ये देखो भाई, ये है मेरा टेलीग्राम, तो टेलीग्राम पर मुझे ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें, ज्वाइन ज़रूर करें। क्लास रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ और क्विज तीनों यहीं पर मिलेंगी। ये मेरा इंस्टा आईडी है, यहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और आपको अभी क्या करना है, फटाफट से जो ये लाइक बटन दिख रहा है ना, इसको दबा दो, ठीक है। फटाफट से लाइक बटन को दबा दो, सीरियसली कुछ नहीं होगा, बच जाओगे तुम, तुम्हें कोई हानि नहीं होगी, ठीक है। और शेयर कर सको तो कर दो यार, शेयर करने में क्या दिक्कत, इतनी कंजूसी क्यों करते हो। प्रवीण आप पहले से आए हैं, मैंने रिप्लाई नहीं किया, ओ सो सॉरी, मैंने देखा नहीं। नहीं अभी मैं राजस्थान से नहीं हूँ, मैं राजस्थान के बगल वाली जगह है ना जो हरियाणा, वहाँ से हूँ, ठीक है। स्टार्ट करें, कोशिश करेंगे, ट्रैवलिंग छोरा जी कोशिश करेंगे। नाम बता दीजिए, आपका नाम क्या है? कर दिया, thank you Siddharth. Siddharth ने देखो लाइक कर दिया है, शेयर कर दिया है। तुम लोग कब करोगे ये बताओ, मुझे तुम्हारे आगे साष्टांग दंडवत प्रणाम करके दिखाना पड़ेगा या ऐसे ही कर दोगे? मुझे पता है तुम लोग कर सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following device is best suited for measuring the temperature inside metallurgical furnaces? कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि जो धातुक्रम भट्टियां होती है ना, उनके अंदर कौन ऐसा ऐसा उपकरण है जो उनके अंदर का तापमान को मापने के लिए सबसे उपयुक्त है, सबसे प्रयोगी है। पायरोमीटर, थर्मोकपल, थर्मोमीटर या फिर थर्मिस्टर। बताइए आंसर यहाँ क्या होगा। अच्छा आप नहीं करोगे अजय, फिर देखो, फिर देखो क्या होगा, ठीक है। कुछ नहीं होगा, मैं तो सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकती हूँ आप लोगों से, बाकी तो देखो जो करना है ना आप लोगों ने ही करना है। हम पढ़ा सकते हैं, पढ़ना आपको है, रिक्वेस्ट कर सकते हैं, शेयर और लाइक करना आपको है, तो ये प्लीज़ करना, ठीक है। मैम के कहने पे ही कर दो। आंसर क्या हो गया इधर? बहुत अच्छे, सभी का एकदम करेक्ट आंसर है।
एकदम अच्छे। आंसर क्या होगा करेक्ट? आंसर होगा पायरोमीटर। पायरोमीटर क्या काम करता है? पायरोमीटर देखता है कि भट्टी के अंदर का तापमान कितना है। अच्छा, ये जो थर्मोकपल करके दिया हुआ है इसका क्या काम है? थर्मोकपल का क्या काम है? तो बेसिकली ये क्या होता है, ये एक सेंसर है, ये यंत्र नहीं है, क्या है? सेंसर है। ये सेंस करता है किसको? ये सेंस करता है जहां पर भी थर्मल, यानी कि जो भी आपकी थर्मल चीज़ें होती है, टेम्परेचर होता है, आपका टेम्परेचर होता है, तापमान होता है, उसको नापने का ये क्या है? सेंसर है। ये बता देगा कि इस जगह पे कैसा है, तापमान ज़्यादा है, तापमान कम है। इसके अंदर सेंसर लगे होते हैं, ये एक सेंसर है, ठीक है। थर्मोमीटर वो होता है कि आपकी बॉडी का तापमान नापने के लिए जो आप यूज़ करते हो थर्मोमीटर होता है। और थर्मिस्टर क्या होता है? ये थर्मो मीटर और किसका, रेजिस्टर का कॉम्बिनेशन है, यानी कि ये क्या काम करता है, तापमान से बचाने का काम करता है। ये क्या, ये क्या काम करता है, ये उपकरण तापमान से, यानी कि ये तापमान को वहीं की वहीं रोक देता है, किसी चीज में तापमान को घुसने नहीं देता, एंटर नहीं करने देता। ये काम किसका है, थर्मिस्टर का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, property of catenation is predominant in, यानी कि कैटिनेशन का गुण इनमें से किसमें प्रमुख होता है। अच्छा, सबसे पहली बात ये आएगी कि मैम कैटिनेशन क्या होता है, कैटिनेशन क्या होता है? बिल्कुल अरिधि ने एकदम सही कहा है। लाइक करके अपनी अटेंडेंस दर्शाइए कि आप लोग क्लास में प्रेजेंट हैं। एंड प्लीज़ यार थोड़ा सा लाइक करा करो, शेयर करा करो, थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ, ठीक है। आप लोगों से सपोर्ट की उम्मीद है, बहुत उम्मीद से आती हूँ कि आप लोग सपोर्ट करेंगे। तो मैं चाहती हूँ कि आपके एक्शंस में मुझे दिखे, आप लोगों की तरफ से मुझे हमेशा सपोर्ट मिलता रहे और आप लोग भी खुश रहो, मैं भी खुश रहूँ। आंसर क्या होगा इधर? बहुत अच्छे, एकदम सही। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा कार्बन। देखो कैटिनेशन का क्या काम होता है, कैटिनेशन का काम होता है बॉन्डिंग करना, यानी कि बहुत सारे जो एटम हैं, बहुत सारे ऑफ ऑल एटम, जितने सारे एटम हैं जो सेम एलिमेंट्स के हैं, कैसे हैं, सेम एलिमेंट्स के एटम्स को एक ही सीरीज में डालना, ठीक है, एक ही सीरीज में डालना, उसको क्या बोलते हैं, उसको चेन भी बोलते हैं। और उसको क्या बोलते हैं, चेन के अलावा और क्या बोलते हैं, कैटेनेशन भी इसको कहते हैं कि यानी कि बहुत सारे एक ही जैसे जो एटम्स हैं सेम एलिमेंट के एक सीरीज में, लगातार एक सीरीज में क्या डाल दिया गया, उनको साथ में डाल दिया गया। ये किसके अंदर देखने को मिलता है, ये कार्बन के अंदर देखने को मिलता है। Next question, who is known as the father of blue revolution, यानी कि नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है। ऑप्शन आपके हैं, ऑप्शन आपके हैं वर्गीस कुरियन, सैम पिट्रोडा, हीरालाल चौधरी या फिर एम एस स्वामीनाथन। एक घंटे की क्लास है, एक घंटे बाद जब तुम लोग जाओगे तो तुम पचास क्वेश्चन करके जाओगे और पचास के साथ में जो उनके चार चार क्वेश्चन है वो लगाओ तो ये लगा लो कि कम से कम ज़्यादा नहीं तो सौ क्वेश्चन तो तुम करके जा रहे हो एक घंटे में, मतलब फुल पैसा वसूल। अब आंसर करिए इधर क्या होगा, आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। मेरा फ़ोन हो रहा है वाइब्रेट, मुझे करना पड़ेगा इसको म्यूट ताकि आप लोगों को कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो। आंसर आ रहा है इधर थ्री, सैम पिट्रोडा बोल रहे हैं, देवाशीष यश बोल रहे हैं थर्ड, सिद्धार्थ क्या हुआ है आपको मुझे नहीं समझ में आया। सुमिता ने बोला है हीरा लाल, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? हीरा लाल। अच्छा, अगर तुमसे ये पूछूं कि नीली क्रांति किससे संबंधित है तो आंसर क्या होगा? फटाफट बताओ। रैपिड फायर शुरू करते हैं, एकदम फटाफट ट्रेन शुरू हो चुका है। बताइए ब्लू रेवोल्यूशन यानी कि नीली क्रांति क्या होता है? नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति मैम संबंधित है फिश से, यानी कि मछली के क्षेत्र में, मछली के क्षेत्र में या फिर पानी, एक्वेटिक लाइफ, जो आपकी एक्वेटिक लाइफ है, पानी वाली जितने भी इसमें आपको लाइफ दिखती है, फिशेज हैं, ऑक्टोपसेस हैं या जो भी है, बेसिकली फिश के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, यानी कि मछली के उत्पादन को बढ़ाने के लिए नीली क्रांति लाए। उसके जनक कौन थे? वर्गीस कुरियन। किसके जनक थे? कौन सी क्रांति के जनक थे वर्गीस कुरियन? तो ये होंगे सफेद यानी कि श्वेत क्रांति के। किसकी? श्वेत क्रांति किसके लिए लाई गई? मिल्क यानी कि दूध और दूध से संबंधित जितने भी आपके प्रोडक्ट्स हैं उनके लिए। सैम पिट्रोडा कौन है? तो सैम पिट्रोडा लेके आए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में ये क्रांति लेके आए, इसीलिए इनको बोला जाता है father of information technology revolution, ठीक है। और एम एस स्वामीनाथन बोले जाते हैं कि भारत के अंदर ग्रीन क्रांति यानी कि हरित क्रांति लाने वाले कौन थे? ग्रीन रेवोल्यूशन लाने वाले कौन थे? तो मैम वो थे एम एस स्वामीनाथन। अगर तुमसे पूछूं कि वर्ल्ड में यानी कि विश्व में, विश्व में हरित क्रांति लाने वाले कौन थे, तो आंसर क्या होगा? तो आंसर क्या होगा? विश्व के अंदर हरित क्रांति लाने वाले जनक कौन कहलाते हैं हरित क्रांति के? तो आंसर क्या आ रहा है? बहुत अच्छे, सबसे पहले आंसर किया है, सबसे पहले आंसर किया है यहाँ पर विवेक पटेल ने, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? नॉर्मन बोरलॉग। करेक्ट आंसर क्या होगा? नॉर्मन बोरलॉग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? मालीमठ कमेटी रिपोर्ट किसके साथ संबंधित है? मालीमठ नाम की जो कमेटी है ये किसके साथ संबंधित है? न्यायिक देरी यानी कि स्टॉक मार्केट रिफॉर्म्स यानी कि शेयर बाजार में सुधार, कपड़ा क्षेत्र में सुधार या फिर आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार। आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। बहुत अच्छे देवाशीष, एकदम सही करेक्ट आंसर है। यश का करेक्ट आंसर है। प्रवीण ने किया है यहाँ पर स्किप और हर्षिल ने बोला है डी, विवेक ने बोला है जुडिशियल। करेक्ट आंसर क्या होगा? क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म, यानी कि यहाँ पर कैसे आए हैं? न्याय प्रणाली के अंदर सुधार लाया गया, ठीक है। लेकिन कैसा है? तो जस्टिस, जस्टिस, अब तुम यहाँ पर जुडिशियल डिले और जस्टिस में कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि जस्टिस सिस्टम के अंदर यानी कि न्याय प्रणाली में सुधार लाने को कहा है, ना कि न्यायिक देरी में। और ये मालीमठ कौन थे? ये मालीमठ एक्चुअल में जज थे जिन्होंने इसकी अगुवाई की, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया? मालीमठ कमेटी रखा गया। किससे जुड़ी हुई है? आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार लाने से जुड़ी हुई है। नेक्स्ट है, who is the author of the book citizen and society, यानी कि सिटीजन और सोसाइटी नाम की जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? आपको बताना है लेखक कौन है। प्रणब मुखर्जी, हामिद अंसारी, नंदन नीलेकनी या फिर सत्यजीत राय। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? अच्छा, ज़्यादा एक्सप्लेन ना करूं, क्या सभी ये चाहते हैं कि मैं एक्सप्लेन ना करूं और बस क्वेश्चन कराऊं? क्या सभी ये चाहते हैं कि एक्सप्लेनेशन कम हो और क्वेश्चन ज़्यादा कराऊं, बस फटाफट क्वेश्चन कराऊं? क्या चाहते हैं आप? ठीक है, आंसर क्या होगा यहाँ पर? आंसर होगा हामिद अंसारी। करेक्ट आंसर क्या होगा? हामिद अंसारी। मैंने आपको प्रणब मुखर्जी की भी एक बुक के ऊपर क्वेश्चन कराया था, अगर किसी को नाम याद है तो बताइए फिर क्या नाम होगा इधर, क्या नाम होगा? देखो कुछ लोग बोल रहे हैं नो, कुछ बोल र-, कुछ लोग बोल रहे हैं यस। अब मुझे बताओ मैं क्या करूं? कुछ लोग तो कह रहे हैं नहीं मैम एक्सप्लेनेशन चाहिए, कुछ लोग बोल रहे हैं मैम जल्दी कराओ, तो मैं क्या करूं बताओ? ठीक है, फिर मैं अपने हिसाब से चलती हूँ, थोड़ा सा जल्दी करा देती हूँ और थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ठीक है, प्रणब मुखर्जी ने कौन सी बुक लिखी थी? कोलिशन ईयर्स, इसके बारे में हमने पढ़ा था। कोलिशन ईयर्स हो या टर्ब्यूलेंट ईयर्स हो, ये दोनों किसने लिखी हैं? ये दोनों किताबें लिखी है प्रणब मुखर्जी ने। ठीक है, ये दोनों इन्होंने लिखी है। और हामिद अंसारी ने कौन सी लिखी है? Citizen and society. Next question देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, neo Malthusian theory is associated with which of the following. कहने का मतलब ये है कि ये जो न्यू माल्थुसियन थ्योरी है ये निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रोजगार, गरीबी, संसाधन की कमी या फिर आय। देखो ये न्यू माल्थुसियन जो थ्योरी है उसमें बोला गया कि हमें पॉपुलेशन यानी कि पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या के ऊपर नियंत्रण करना पड़ेगा। जनसंख्या के अंदर जनसंख्या के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा? नियंत्रण लाना पड़ेगा। ठीक है, उपाय करने पड़ेंगे इसको नियंत्रण करने के, क्योंकि क्या है, जितने भी संसाधन हैं वो हमारे पास कम हैं। अगर जनसंख्या होती जाएगी ज़्यादा तो खाने की कमी हो जाएगी। ठीक है, खाने की कमी हो जाएगी सबको, और किसकी कमी हो जाएगी? भूमि की कमी हो जाएगी, जहां हम रह रहे हैं रहने की चीज़ों में कमी हो जाएगी, हर चीज़ में क्या आ जाएगी? कमी आ जाएगी। करेक्ट आंसर क्या होगा? रिसोर्स स्कार्सिटी यानी कि संसाधन की कमी। Next question, ace against odd नाम की ये आत्मकथा कौन से स्पोर्ट पर्सन, कौन से खिलाड़ी की आत्मकथा है? एस अगेंस्ट ऑड्स, बताइए आंसर क्या होगा? विश्वनाथन आनंद, सानिया मिर्जा, अभिनव बिंद्रा या फिर अंजलि भागवत। आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर इधर क्या होगा? फटाफट से आंसर करो। जितने भी लोग प्रेजेंट है प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर करना ना भूलें। लाइक सबसे इंपॉर्टेंट है, लाइक ज़रूर करना है सभी को। आंसर क्या होगा इधर? करेक्ट अमित ने बोला है आंसर होगा मैम सेकंड। यश बोल रहे हैं, सानिया देवाशीष बोल रहे हैं, सानिया बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? सानिया मिर्जा ने लिखी है क्या? एस अगेंस्ट ऑड्स। नेक्स्ट है, रोवर्स कप किससे संबंधित है? कौन से खेल से संबंधित है Rovers cup? Football, hockey, golf या फिर बास्केटबॉल? बताइए आंसर यहाँ पर क्या होगा? बताइए इधर आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर आना चाहिए सभी का।
What do you mean Haryana के पेपर जैसे उनका लेवल, वो तो माई बाप है, वो तो मतलब भगवान आदमी है, उनके लेवल पर कहाँ पहुंच सकते हैं। आंसर क्या होगा इधर? बहुत अच्छे, कुछ लोग बोल रहे हैं सही और बाकी लोग बोल रहे हैं गलत। करेक्ट आंसर क्या होगा? फुटबॉल। करेक्ट आंसर क्या होगा? फुटबॉल। अच्छा, हॉकी से रिलेटेड अब तुमसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ, ठीक है, एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ। हॉकी से रिलेटेड कौन से कप है, जल्दी से आंसर करो। हॉकी से रिलेटेड कोई भी दो कप के नाम बताओ। हॉकी से रिलेटेड कोई भी दो कप के नाम बताओ, क्या होंगे? आगा खान कप किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है? वो हॉकी से संबंधित है। बेगटन कप जो इंटरनेशनल लेवल पर दिया जाता है किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। गोल्फ के कप कौन से है? वॉकर कप कौन से है? वॉकर कप और राइडर कप किससे संबंधित है? गोल्फ से रिलेटेड है। अच्छा, बास्केटबॉल का अगर किसी को पता है तो बताओ, बास्केटबॉल से रिलेटेड कप बताइए जरा फटाफट फटाफट। बास्केटबॉल से रिलेटेड कप बताइए क्या होगा? बहुत अच्छे। एजरा यश, जो आप एजरा कह रहे हैं, Ezra is related with polo. Ezra और राधा मोहन कप पोलो से संबंधित है। आंसर क्या होगा इधर? आंसर इधर क्या होगा? बास्केटबॉल से रिलेटेड है बैंगलोर कप, ठीक है, बैंगलोर कप आपका बास्केटबॉल से रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Entrepreneurship development scheme launched under new development economic development policy on January 2017 at. आजकल क्या हो रहा है कि पिछले करंट अफेयर्स भी पूछे जा रहे हैं। कोई भी एक ऐसी स्कीम है, पॉलिसी है जो पहले भी शुरू हुई है, चाहे एक दो साल पहले शुरू हुई है, उसका भी पूछ रहे हैं कि भाई ये जो स्कीम आई थी ये कौन से साल में आई थी, ये पूछ रहे हैं, या फिर कौन से राज्य में आई थी। अब मैंने ये तो तुम्हें बता दिया कि ये कौन से साल में आई थी, मैं पूछ रही हूँ कि ये कौन से राज्य में आई। एंटरप्रेन्योरशिप यानी कि उद्यमिता विकास योजना नई अर्थव्यवस्था विकास नीति के तहत 19 जनवरी 2017 को जो आई वो कहाँ पर शुरू गई? बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर क्या होगा? मिजोरम करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? मिजोरम करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से कौन से ऐसे ग्राफिक हैं जिसमें डिजिटल फोटो और स्कैन की गई छवियों को आमतौर पर कैसे एक्सटेंशन के थ्रू दिखाया जाता है? Dot B M P, dot P N G, dot G P F, T I F और जी I F. ये तो काफी फेमस है ना, जिफ लोग तुम भेजते हो, जिफ जी I F, ये इसके साथ इन्हें स्टोर किया जाता है। इन एक्सटेंशंस के साथ में इस जगह पर कौन से ग्राफिक्स में इन्हें स्टोर किया जाता है? Bitmap, pixel, plain, both bitmap and pixel. Answer क्या होगा? आंसर क्या होगा इधर?
सभी का यहाँ पर कुछ लोग बोल रहे हैं पिक्सल, कुछ लोग बोल रहे हैं बोथ, कुछ लोग बोल रहे हैं बिटमैप। यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग आंसर है, बहुत सारे लोगों के अलग अलग आंसर है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? देखो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बिटमैप। इस ग्राफिक्स के अंदर कैसे यूज यूज किया जाता है? बिटमैप के अंदर बेसिकली छोटी छोटी इंफॉर्मेशन बिट्स में, बिट ऑफ इंफॉर्मेशन यानी कि बिट्स ऑफ इंफॉर्मेशन, छोटी छोटी इंफॉर्मेशन उसके रिगार्डेड लिखी जाती है। बहुत सारे एक्सटेंशन यूज होते हैं जैसे कि dot P N G, dot G P G, T I F और जी I F, ये सारे किस में यूज होते हैं? ये यूज होते हैं बिटमैप के अंदर। नेक्स्ट है who takes the decision regarding saving and loan activities of self help group, यानी कि स्वयं सहायता समूह में बचत और ऋण की गतिविधियों के संबंध में निर्णय कौन लेता है? बताइए आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर करिए इधर क्या होगा, आंसर करो फटाफट से, इधर क्या होगा। क्या बात है शेख सोनू आ गए आप। यहाँ पर आंसर एजे ने बोला है मेंबर्स ऑफ ग्रुप, हर्षिल ने बोला है आरबीआई, हर्षित ने बोला है सदस्य। मुझे पता था आंसर इस बार ऐसा ही आने वाला है। करेक्ट आंसर क्या होगा? मेंबर ऑफ ग्रुप। कहते हैं स्वयं सहायता मतलब क्या है? हम खुद से सहायता करेंगे, स्वयं सहायता करेंगे। ये समूह कैसा होता है? स्वयं सहायता वाला जो समूह है ये कैसा होता है? अब मैं इसके बारे में बताऊंगी तो फिर यश बोलेंगे कि मैम क्यों बता रहे हो, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ। जैसे कोई गांव है उसमें काफ़ी सारे सपोज बीस आदमी हैं, बीस मेंबर हैं, बीस सदस्य हैं, वो साथ में मिलके कहते हैं थोड़ा थोड़ा सा जमा पूंजी इसमें हम लगाते हैं और साथ मिलके कोई एक कार्य शुरू कर देते हैं। जैसे बीस आदमी हैं किसी गाँव के और वो आ, क्या बना रहे हैं, वो पेपर बैग बना रहे हैं, ठीक है, पेपर बैग बना रहे हैं। तो वो क्या करते हैं, आपस में आते हैं, थोड़ा थोड़ा हर कोई उसमें पैसा देता है और इकट्ठा करके वो पैसा वो सामग्री लेके आते हैं और फिर पेपर बैग बनाते हैं, फिर जाके बेचते हैं। तो इससे जुड़े निर्णय कौन लेते हैं? वो खुद वो मेंबर ही लेते हैं कि कितनी सामग्री लाएं, कैसे बनाना है, कैसे बेचना है, ये सब कौन डिसाइड करता है? वो खुद डिसाइड करते हैं। कितना लोन लेंगे, कितनी सेविंग रखेंगे, ये सब कौन डिसाइड करते हैं? वो मेंबर ही डिसाइड करते हैं। नेक्स्ट है इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की पद्धति किस देश से ली गई है? यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो हमारे संविधान में बोला गया है कि राष्ट्रपति का चुनाव उसका मेथड क्या होगा, उसकी पद्धति क्या होगी, वो कौन से देश से ली गई है? ब्रिटेन, यूएसए, आयरलैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया। बताइए इधर आंसर क्या होगा। बहुत अच्छे प्रवीण रंगा ने आंसर किया है।
आयरलैंड। बहुत अच्छे, एकदम सही, एकदम सही। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा आयरलैंड। अगर मैं आपसे कहूँ कि मैंने कल एक क्वेश्चन कराया था कि पंचवर्षीय योजना यानी कि फाइव ईयर प्लान्स कौन से देश से लिए गए हैं हमारे संविधान में, पंचवर्षीय योजना का जो ये कॉन्सेप्ट है ये कौन सी जगह से, कौन से देश से लिया गया है? पंचवर्षीय योजना का जो ये प्रावधान है कौन से देश से उधार लिया हुआ है, कौन से अडॉप्ट किया है ये? बहुत अच्छे यश एकदम सही, अमित एकदम सही, सुमिता बहुत अच्छे, देवाशीष बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा रशिया, यूएसएसआर, या फिर इसका पहले का नाम क्या था? सोवियत यूनियन। ठीक है, ये आंसर क्या होगा करेक्ट? पंचवर्षीय योजना कहाँ से ली थी? रशिया से। नेक्स्ट है what is the name of the court poet of king Harshvardhan, यानी कि राजा हर्षवर्धन के दरबार के कवि का नाम क्या था? तुलसीदास, बाण भट्ट, सूरदास या फिर रस खान। बताइए आंसर इधर क्या होगा? आंसर इधर क्या होगा? बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा बाण भट्ट। अच्छा, बाण भट्ट ने राजा हर्षवर्धन के लिए कौन सी किताब लिखी थी? बहुत अच्छे विवेक पटेल, आपने ऑलरेडी बता दिया। गुड इवनिंग अमन, कैसे हैं आप? हर्षवर्धन ने, सॉरी बाण भट्ट ने हर्षवर्धन के ऊपर कौन सी किताब लिखी थी? हर्षवर्धन के ऊपर कौन सी किताब लिखी थी? तो लिखी थी हर्षचरिता। क्या लिखी थी? हर्षचरिता लिखी थी। बिल्कुल सही, सबने एकदम करेक्ट आंसर किया है। और इसके साथ साथ बाण भट्ट ने और कौन सी किताब लिखी है? इन्होंने कदम्बरी भी लिखी है और इन्होंने हर्षचरिता इनके काफ़ी फेमस कामों में से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? जितने भी लोग प्रेजेंट है प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। आंसर करो क्या होगा। Who is the author of the book title Gita for children, यानी कि गीता फॉर चिल्ड्रन नामक जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, फटाफट बताइए आंसर यहाँ पर क्या होगा। अच्छा ये बताओ, अभी मैंने शायद ना, अब मैं बोल नहीं सकती, डिस्क्लोज नहीं कर सकती, लेकिन एक क्वेश्चन बहुत ही रिसेंट में कहीं देखा गया है कि एन ए अकबरी नाम की किताब किसने लिखी? एन ए अकबरी नाम की किताब किसने लिखी? तो फटाफट आंसर करो, किसने लिखी एन ए अकबरी नाम की किताब? एन ए अकबरी जिसमें अकबर की सुंदरता का वर्णन किया गया है, वो किसने लिखी है? बहुत अच्छे, नाम क्या होगा? अबुल फजल। अबुल फजल को अकबर ने फंसाया किसको? अबुल को। और अपनी कौन सी किताब लिखाई? एन ए अकबरी। और कौन सी लिखी है? अकबर नामा भी इसी ने लिखी है, अकबर नामा भी अबुल फजल ने लिखी है। ये क्वेश्चन रिसेंट में देखा गया था। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा रूपा पाई। उन्होंने कौन सी किताब लिखी? गीता फॉर चिल्ड्रन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Who discovered malaria causing germ, यानी कि मलेरिया पैदा करने वाले कीटाणुओं की खोज किसने की? ठीक है, बताइए अब आंसर क्या होगा। क्वेश्चन काफी डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। यहाँ आंसर क्या होगा? मलेरिया पैदा करने वाले कीटाणुओं की खोज किसने की? तो इनमें से आंसर क्या होगा करेक्ट? मामराज नील गुड इवनिंग, कैसे हैं आप नील? आंसर क्या होगा? यश बोल रहे हैं मैम इवान होगा, देवाशीष भी इवान बोल रहे हैं, सुमिता कह रही हैं सी, हर्षिल कह रहे हैं सी। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा बी, अल्फोंजो लेवरे ने खोज की है किसकी? मलेरिया कॉजिंग जर्म की, यानी कि मलेरिया की खोज नहीं कर रहे हैं वो, मलेरिया फैलाने वाले जो कीटाणु हैं उनकी खोज की है कि ये फैलाते हैं मलेरिया। अच्छा ये बताओ, मलेरिया को, मलेरिया के जो ड्रग्स हैं, यानी कि मलेरिया की जो मेडिसिन है, ड्रग्स नाम थोड़ा अजीब लगता है, वैसे ड्रग्स उसी के लिए होता है, मेडिसिन के लिए ही यूज़ करते हैं ड्रग्स, लेकिन आजकल लेवल अलग चल रहा है ना। आर्यन खान, शाहरुख खान का बेटा, उसको एनसीबी ने पकड़ा हुआ है। अच्छा ये समझ में नहीं आता कि एकदम से एनसीबी इतना ज़्यादा एक्टिवेट हो गई है कि ये चीज़ें बहुत टाइम से चलती आ रही थी, लेकिन पिछले एक साल में एनसीबी ने जितनी रेड की है और ज़्यादातर रेड सिर्फ बॉलीवुड में हो रही है, तो इसका ना कुछ समझ नहीं आ रहा। देखो ऐसा नहीं है कि बॉलीवुड इज़ नॉट रिस्पॉन्सिबल, कुछ ना कुछ तो है उधर, ठीक है, तभी इतना ज़्यादा वहाँ पर कुछ ना कुछ सबूत मिलते हैं, लेकिन सब छूट जाते हैं, लेकिन बात कुछ ना कुछ है कि जो इतना चल रहा है यहाँ पे, है ना। आंसर क्या होगा इधर? आंसर क्या होगा? आंसर होगा ये कौन सी मेडिसिन, इसमें क्यू नाइन, क्यू नाइन नाम की ये जो सब्सटेंस है ये यूज होता है मलेरिया ट्रीटिंग ड्रग्स में। जब कोरोना चला था ना तो बहुत लोग मलेरिया की दवाई लेने लग गए थे ये सोच के कि मलेरिया की दवाई ही इस पे काम कर देगी, ठीक है, जो कि नहीं था केस, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, who among the following has segmented body, यानी कि जिनका इनमें से कौन सा ऐसा फाइलम है, कौन सी ऐसी स्पीशीज है जिसका शरीर खंडित है, ठीक है, बताइए आंसर क्या होगा इसमें, मोलस्का, आर्थ्रोपोडा, एनेलिडा या फिर कोएलेंट्रेटा। आंसर करिए क्या होगा यहाँ पर, जितने भी लोग प्रेजेंट है। हाँ समीर वानखेड़े, और आपको पता ही होगा वानखेड़े स्टेडियम का किस्सा है ना, वानखेड़े स्टेडियम का किस्सा पता है तो अब वानखेड़े ने वही शाहरुख खान तो मतलब परेशान हो गया होगा वानखेड़े नाम से, है ना। आंसर क्या होगा इधर, मोलस्का, मोलस्का बोल रहे हैं, नहीं गलत है। करेक्ट आंसर क्या होगा, तुमने एक वो देखे हैं अर्थवॉर्म्स देखे हैं, अर्थवॉर्म्स देखे हैं, ऐसे होते हैं कुछ, ठीक है, इनके शरीर में कुछ नहीं होता। मैं एक तुम्हें स्टोरी बताती हूँ कि मेरे बाथरूम में एक दिन मेरे को वॉर्म दिखे, ठीक है, तो मैं डरती हूँ थोड़ा, मतलब मुझे थोड़ा अजीब सा फील होता है इनसे, तो मैंने उसको देखा नहीं, मैंने उसको बाहर निकाला नहीं, वो बेचारा वहीं पानी में तैर रहा है तैर रहा है, दो दिन बाद मैंने देखा तो उसकी ना स्किन ही उतर गई, मतलब वो वहीं डेड हो गया था पानी के उधर, पता नहीं कैसे डेड हो गया था, पता नहीं मैं उसके लिए जिम्मेदार हूँ क्या हूँ, लेकिन बस मैंने उसको सॉरी बोला कि मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती और बड़ी मुश्किल से मैं उसको बाहर डाल के आई, बहुत बुरी हालत हो गई इसकी। तो इनकी कैसी बॉडी होती है? इनकी सेगमेंटेड यानी कि खंडित शरीर होता है। इनके अंदर आप अगर देखोगे तो इनको दोनों तरफ से ये एक तरीके से सेम दिखते हैं। जितने भी अर्थवॉर्म्स हैं, जितने भी आपके टेप वॉर्म्स हैं, ठीक है, टेप वॉर्म्स, अर्थ वॉर्म्स, ये किस में आते हैं? ये आते हैं आपके फाइलम एनिलिडा में। मोलस्का जो लोग बोल रहे हैं, मोलस्का के अंदर कौन से आते हैं? ऑक्टोपस। ऑक्टोपस किस में आता है? मोलस्का में आता है। स्क्विड्स, ये भी कैसे दिखते हैं? ऑक्टोपस जैसे। स्नेल्स, ये किसके अंदर आते हैं? ये भी ऑक्टोपस में आते हैं। अच्छा, सबसे सेफ, जो सबसे सेफ और जिसको बोलते हैं सबसे ज़्यादा स्ट्रांगली और सेफेस्ट सर्वाइवल करने वाली कौन सी है? वो है आर्थ्रोपोडा। इसके अंदर कौन आते हैं? इसके अंदर आते हैं स्पाइडर्स, स्कॉर्पियंस, बिच्छू, स्पाइडर्स यानी कि मकड़ी, ये इसके अंदर आते हैं। और कोलेंट्राटा के अंदर क्या आते हैं? इसके अंदर आती हैं जेलीज, जो नीचे होती है ना पानी में, जेलीज, कॉम्ब जेलीज, इस टाइप की किसके अंदर आती है? कोलेंट्रा में आती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अच्छा इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है फाइलम एनिलिडा, ठीक है, फाइलम एनिलिडा। इनका शरीर कैसा होता है? खंडित होता है, बहुत जल्दी खंडित हो जाता है, ये मैंने देखा है, कसम से मैंने देखा है, मेरे सामने हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इनमें से कौन सा महारत्ना की लिस्ट में नहीं है? इनमें से कौन सा महारत्ना कंपनी नहीं है? Coal India, steel authority, Hindustan petroleum या फिर भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स, यानी कि coal India, steel authority, Bharat petroleum या फिर भेल। आंसर करिए क्या होगा यहाँ पर, आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा, आंसर करिए इधर क्या होगा। लाइक ज़रूर कर दे भाई सभी वीडियो को जितने भी लोग प्रेजेंट है। अच्छा, अगर इसमें हिंदुस्तान पेट्रोलियम महारत्ना कंपनी नहीं है तो कौन सी कंपनी है ये, किसके अंदर आती है? आपको भी पता है तीन तरीके की कंपनी होती है। एक तो होती है मिनी रत्ना जो सबसे नीचे आती है। मिनी रत्ना की भी दो कैटेगरी होती है, वन कैटेगरी और सेकंड कैटेगरी। वन कैटेगरी में बोलते हैं कि भैया तुम तीस करोड़ तीस करोड़ या उससे ज़्यादा अगर तुम्हारा नेट प्रॉफिट आ रहा है, तुम्हारा शुद्ध जो लाभ है वो तीस करोड़ किसी भी तीन सालों में एक बार आ रहा है, तीन सालों के अंदर किसी भी एक तीन साल में अगर तुम्हारा तीस करोड़ बन रहा है तो तुम मिनी रत्ना कंपनी कहलाओगे। दूसरी कैटेगरी में बोलता है कि तुम्हारा वो थोड़ी अपर कैटेगरी होती है, उसमें क्या होता है, उसमें ये बोलता है कि तुम्हारा पचास करोड़ के अराउंड अगर आ रहा है या फिर तुम तीनों सालों में तीनों सालों में तीस करोड़ से ज़्यादा कर रहे हो तो तुम्हारा मिनी रत्ना है, तीस करोड़ के अराउंड कर रहे हो तो तुम्हारा मिनी रत्ना सेकंड में आ रहा है। फिर आता है इससे ऊपर नवरत्न कंपनी। नवरत्न कंपनी क्या होती है? नवरत्न कंपनी होती है, अच्छा मिनी रत्न कंपनी कंपनी के अंदर ये कितने पचास करोड़, ठीक है, कितने पचास करोड़ से पाँच सौ करोड़ तक के 500 करोड़ तक का इनको जो भी इन्वेस्टमेंट करना हो, निवेश करना हो, ये बिना सरकार से अनुमति लिए इतने तक का निवेश कर सकते हैं। नवरत्न कौन से होते हैं? ये हजार करोड़ तक का अगर निवेश चाहें तो ये कर सकते हैं। ये ऐसी सरकारी कंपनियां होती हैं जो सरकार के अंतर्गत तो आती हैं, लेकिन हजार करोड़ तक या फिर पंद्रह प्रतिशत इनका जो शुद्ध लाभ है, इनका जो शुद्ध लाभ है उसमें से पंद्रह प्रतिशत तक का ये लोग निवेश कर सकते हैं बिना सरकार की परमिशन के। और जो महारत्ना होती हैं वो महारत्ना कितना कर सकती है भाई? महारत्ना कर सकती है पाँच हजार करोड़ तक, पाँच हजार करोड़ तक का निवेश कर सकती हैं, या फिर जितना इनका टोटल टर्नओवर है, नेट प्रॉफिट है, टर्नओवर है, उसका जितना भी ये सालाना कमाते हैं उसका ये पंद्रह परसेंट निवेश कर सकती है। ठीक है, अब यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हुआ? यहाँ पर करेक्ट आंसर हुआ हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये महारत्ना नहीं है, ये तीनों महारत्ना है। ठीक है, बहुत बड़ी कंपनीज है, महारत्ना है। ये महारत्ना नहीं है तो क्या है? ये है नवरत्न कंपनी। कैसी कंपनी है भारत में? ये नवरत्न कंपनी है, इस रेंज में आती है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who gave the general equilibrium theory, यानी कि इनमें से किसने सामान्य संतुलन सिद्धांत दिया? बताइए आंसर क्या होगा। एक तो जितने भी लोग प्रेजेंट है वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो, ठीक है, और शेयर कर दो सेशन को, और सब्सक्राइब करो हमारा channel SSCtube by oliveboard, और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि आपको जितनी भी क्लास की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइमली मिलती रहेगी। आंसर बहुत अच्छे, सभी ने एकदम करेक्ट आंसर किया। आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर होगा इधर जे एम कीन्स, यानी कि जॉन मेनार्ड कीन्स, जिनको जनक कहा जाता है किसका? भैया अर्थशास्त्र के हैं। कौन से अर्थशास्त्र के? मैक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो अर्थशास्त्र के क्या है? फादर हैं, जनक कहलाते हैं। कौन? जे एम कीन्स, जिनका पूरा नाम है जॉन मेनार्ड कीन्स। अच्छा, एडम स्मिथ किसके कहलाते हैं? बॉस एडम स्मिथ कहलाते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स यानी कि लघु अर्थशास्त्र के जनक कहलाते हैं। और अगर तुमसे कुल पूरे इकोनॉमिक्स, पूरे अर्थशास्त्र का पूछे तो भी यही होंगे एडम स्मिथ। इनकी किताब है वेल्थ ऑफ नेशंस, उससे इनके वर्क्स बहुत फेमस हुए। नेक्स्ट है what is the major aim of Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, यानी कि देखो ये क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं आजकल, योजनाओं से, स्कीम से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं ssc के अंदर। और ssc क्या, यहाँ पर आरआरबी रेलवेज में भी मैंने बहुत क्वेश्चन देखे हैं स्कीम से रिलेटेड, योजनाओं से रिलेटेड। अब बताइए आंसर क्या होगा, किससे संबंधित है उज्ज्वला योजना, किससे संबंधित है उज्ज्वला योजना? आंसर क्या होगा? रुक रुक कर चल रहा है। I think बाकी सबको तो I think correct दिख रहा है, हो सकता है आपके नेट में प्रॉब्लम हो, क्योंकि मुझे भी यहाँ पर करेक्ट दिख रहा है। बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर क्या होगा? उज्ज्वल क्या करना है? उज्ज्वल करना है घर के चूल्हों को, यानी कि एलपीजी कनेक्शन को, जो तुम्हारे एलपीजी सिलेंडर्स नहीं आते हैं, अब मेरी गंदी सी ड्राइंग देख के डर मत जाना, ठीक है। ये क्या है? <laughs> थोड़ा सा खतरनाक है, लेकिन ये क्या है? ये है सिलेंडर। कौन सा? एलपीजी सिलेंडर। इससे रिलेटेड क्या है? इससे संबंधित है आपकी उज्ज्वला योजना। क्या उज्ज्वल किया जा रहा है? यहाँ पर उज्ज्वल किया जाता है सबके गैस कनेक्शनों को, सबके घर पर रोटी बन पाती है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? LPG connection. नेक्स्ट है, who among the following is the executive head of state in India, यानी कि भारत में राज्य का कार्यकारी, अ, कार्यकारी प्रमुख कौन है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, कैबिनेट सचिव या फिर वित्त सचिव? बताइए आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर करो। यहाँ पर क्या होगा? देखो बहुत ही आसान है। एग्जीक्यूटिव हेड जब कहते हैं, कार्यकारी प्रमुख जब कहते हैं, तो ये सबके ऊपर कौन है? सब, सबका प्रमुख कौन है? आपकी इंडियन आर्मी का प्रमुख कौन है? प्रेसिडेंट। आपकी नेवी का, अ, प्रमुख कौन है? वो भी राष्ट्रपति है। आपकी जो वायुसेना है उसका प्रमुख कौन है? वो भी राष्ट्रपति है। तो कैसा है ये? हर चीज़ का क्या है? हेड ऑफ स्टेट है, यानी कि जितनी भी चीज़ें उन सबका क्या है? प्रमुख है। कौन है? प्रेसिडेंट। अच्छा, अगर प्रेसिडेंट पर महाभियोग चलाया जाए, महाभियोग चलाया जाए तो किस बेसिस पे चलाया जाएगा? किस बेसिस पे चलाया जाएगा महाअभियोग या इम्पीचमेंट? किस बेसिस पर, कौन से सिद्धांत पर, कौन से, अ, बेसिस पर आपका चलाया जाएगा, किस आधार पर चलाया जाएगा? नॉट सिद्धांत, किस आधार पर चलाया जाएगा? तो आधार पर चलाया जाएगा अगर इसने संविधान का उल्लंघन किया है किसी ना किसी वजह से, किसी ना किसी वजह से कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है। अब मैं आपसे पूछ रही हूँ कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है ये आपका महाभियोग, किसका? राष्ट्रपति का जो आपका महाभियोग है ये कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है? तो मैम ये आएगा अनुच्छेद कौन सा? बहुत अच्छे, सबने एकदम करेक्ट आंसर किया। आंसर क्या है? 61। हेलो कन्हैया लाल, कैसे हैं आप? नेक्स्ट देखते हैं क्या मिसबिहेवियर क्या चल रहा है। अच्छा, मिस मिसबिहेवियर कॉन्स्टिट्यूशनल उसमें, ठीक है, मिसबिहेवियर कैसा? अगर उसने संविधान का उल्लंघन किया है किसी भी, अ, वजह से। नेक्स्ट है who was the first governor general of Bengal, यानी कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, नाम क्या था उनका, नाम बताइए उनका क्या था, आंसर करो। बहुत अच्छे, एकदम सही, सभी का आंसर करेक्ट आ रहा है, वॉरेन हेस्टिंग। अगर पूछूं वॉरेन हेस्टिंग का गवर्नर जनरल के उसमें कार्यकाल क्या रहा, वॉरेन हेस्टिंग का कार्यकाल कितना रहा? गवर्नर जनरल के तौर पर, बंगाल के गवर्नर जनरल के तौर पर इनका कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो आंसर क्या होगा? तो आंसर क्या होगा आपका इधर?
कोई बात नहीं कन्हैया, आप ठीक हो जाएं, गेट वेल सून, जल्दी से ठीक हो जाएं, देन आप क्लास ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई बात नहीं अमन, बहुत अच्छे देवाशीष, एकदम सही। जो मैं आंसर देखना चाहती थी वो करा देवाशीष ने, बहुत अच्छे। 1772 से लेके कब तक? 1785 तक। अच्छा एक चीज पूछूं, बंगाल का, बंगाल की बात हो रही है तो बंगाल पार्टीशन यानी बंगाल का विभाजन कौन से गवर्नर जनरल ने किया? बंगाल का पार्टीशन, ये क्वेश्चन भी अभी रिसेंटली कहीं पर पूछा गया था, कहीं पर आया था रिसेंटली ये क्वेश्चन कि 1905 में बंगाल का विभाजन कौन से, कौन से गवर्नर जनरल ने किया? बहुत अच्छे, लॉर्ड कर्जन यानी कि कर्जन ने किया। और इसको वापस से रीयूनाइट यानी कि वापस से मिला दिया, जो अलग-अलग किया था ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल में अलग-अलग किया था, वापस इसको जोड़ दिया किसने? वापस इसको जोड़ दिया 1911 में किसने? हार्डिनेज ने। किसने? हार्डिनेज ने। ठीक है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर करेक्ट आंसर था, अगर पहला गवर्नर जनरल बोलेंगे तो कौन होगा? Warren Hasting. नेक्स्ट, ये आई थिंक गलती से डाल दिया है, नेक्स्ट देखो, इसका कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट है दीनदयाल रसोई योजना to provide food at only five rupees में क्या दे रहे हैं? दीनदयाल रसोई योजना। देखो योजना वाले जो क्वेश्चन हैं वो चाहे तुम्हारे 2017 के हो, 2016 के हो, कभी के हो, ठीक है, वो इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि योजनाएं आपकी जब चलाई गई वो तब चलाई गई, लेकिन अब भी उससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि दीनदयाल रसोई योजना बताओ कब चलाई गई। क्या कहोगे कि अरे ये तो बहुत पहले का है करंट अफेयर्स, अभी क्यों पूछ रहे हो? वो कहेंगे कान के नीचे आएगा एक, बता बेटा कहाँ पर है, ठीक है। फिर तुम कहोगे काश काश हमने ये पढ़ लिया होता, तो वो काश आज ही है। तो बताइए 5 रुपए में खाना देने वाला, जो भोजन देने वाला जो ये दीनदयाल रसोई योजना है, ये कौन से स्टेट में चलाई गई 6 अप्रैल 2017 को? आंसर क्या होगा? यूपी और एमपी। फिर हो गया तुम्हारा आपस में, यूपी और एमपी का कभी तुम लोग किसी चीज़ में आके एक जगह हो नहीं सकता तुम्हारा कि एक डिसीजन हो। करेक्ट आंसर क्या होगा? एमपी में चलाई गई। कब चलाई गई? 2017 में चलाई गई, 6 अप्रैल को। और यहाँ पर क्या बोला गया? 5 रुपये में खाना देने का बोला गया। नाम क्या याद रखना है मैम? नाम हम याद रख लेंगे, गांठ बांध लेंगे, दीनदयाल रसोई योजना। ठीक है, नेक्स्ट, हिलती हुई मीनार वाली मस्जिद भारत के किस राज्य में स्थित है? आई थिंक ये क्वेश्चन मैं तुम्हें एक बार पहले भी करा चुकी हूँ कि कौन सी ऐसी है हिलती हुई मीनार वाली मस्जिद है जो भारत के किस राज्य में स्थित है? कानपुर, अहमदाबाद, जयपुर या फिर रांची? बताइए आंसर क्या होगा।
यूपी वाले अक्सर भावनाओं में बह जाते हैं। यूपी तो मतलब इतना बड़ा है, इतने लोग रहते हैं, क्षेत्रफल भी इतना बड़ा है, लोग भी इतने हैं कि जो वो डायलॉग था ना चुप चुप के मूवी में कि इसे घर क्यों बोलते हो, जिला क्यों नहीं घोषित कर देते, तो ऐसे ही इसको राज्य क्यों बोलते हो, देश क्यों नहीं घोषित कर देते। अब यहाँ पर कुछ लोग और आ जाएंगे कि यूपी का एक अलग देश होना चाहिए। अरे मजाक था बॉस, मतलब कहने का मतलब यही है कि कई कई जगह पे इतने बड़े देश नहीं होते जितना बड़ा हमारा यूपी है। ठीक है, हमारा ही है यार, इंडिया में जितनी भी जगह हैं हम सब भारतीय हैं। भारतीय पहले है, बाद में हरियाणा वाले यूपी वाले बाद में, पहले सब क्या है भारतीय है। तो यूपी भी हमारा, एमपी भी हमारा, हरियाणा भी हमारा और जम्मू कश्मीर भी हमारा। ठीक है, आंसर क्या होगा? आंसर होगा इधर अहमदाबाद। ये मैं तुम्हें करा चुकी हूँ। अहमदाबाद कहाँ पर? गुजरात में। मैम बहुत आसान सी बात है। अच्छा आसान सी बात है, लेकिन इस आसान में ये बता दो अहमदाबाद जो आपका राज्य है ये कौन सी नदी पर स्थित है? कराया था मैंने तुम्हें, कौन सी नदी पर स्थित है अहमदाबाद? बताइए आंसर क्या होगा? अहमदाबाद कौन सी नदी पर स्थित है? बहुत अच्छे, अमित ने मुझे पहले ही बता दिया, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? अहमदाबाद। अहमदाबाद और दूसरा कौन सा था? दूसरा था मैम गांधीनगर। दूसरा कौन सा था? गांधीनगर, जो गुजरात में थे। कौन सी नदी पर स्थित थे? तो नदी का नाम था साबरमती। नदी का नाम क्या था? साबरमती। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, रेड रोड डिसीज किसकी वजह से कौन से प्लांट में होता है? यानी कि लाल रंग का एक धब्बा दिखेगा, लाल रंग का एक धब्बा दिखेगा रेड कलर का, ये कौन से ऐसे प्लांट में, पौधे में पाया जाता है? धान, गन्ना, सरसों या फिर गेहूं। बहुत अच्छे, सभी का करेक्ट आंसर है। किसमें देखने को मिलता है? गन्ने में देखने को मिलता है। और बचपन में तो पता ही नहीं चल चलता था कि ये रेड कलर का ये जो डॉट है ये उसके अंदर का ऐसे गन्ना छील के खा जाते थे, पता ही नहीं चलता था कि ये कोई डिसीज़ होता है। हम तो सोचते थे कि ऐसे ये भी कोई प्रकार होता होगा, लाल रंग का कोई डिज़ाइन होता होगा शुगर केन यानी कि गन्ने में। अच्छा, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हो for PDF quiz and many more things, जो आप आ, कोई भी डाउट्स वगैरह आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है second battle of Tarain was fought between, यानी कि तराइन की दूसरी लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी? अलेक्जेंडर और पोरस, जयचंद और मोहम्मद गोरी, अकबर और हेमू या फिर मोहम्मद गोरी एंड पृथ्वीराज चौहान। बताइए आंसर इधर क्या होगा? आंसर इधर क्या होगा? फटाफट आंसर करो।
बहुत अच्छे, एकदम सही। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर? मोहम्मद गोरी एंड पृथ्वीराज चौहान। अच्छा, पहली, पहला जो तरायन का युद्ध था वो किनके बीच में हुआ था? पहला तरायन का जो लड़ाई हुई वो किनके बीच में हुई? तो आंसर क्या होगा? जो बोल रहे हैं सुमिता, बारह सौ, ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी टू नहीं होगा, इलेवन हंड्रेड नाइन्टी टू होगा। और इलेवन हंड्रेड नाइन्टी वन में लड़ाई हुई थी किसके साथ में? पहली लड़ाई हुई थी तरायन की। फर्स्ट बैटल ऑफ तरायन कब हुई थी? पहला युद्ध तरायन का हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, ठीक है। और दूसरा कब हुआ था? 92 में। हाँ, सेम दोनों के बीच में, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी। पहली बार कौन हारा? पहली बार हारा गौरी, और दूसरी बार गौरी दूसरी बार बदला लेने आया किससे? पृथ्वीराज चौहान से। साथ में किसको लाया? जयचंद को लेके आया। जयचंद कौन था? वो था इसका ससुर पृथ्वीराज चौहान का, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान से चिढ़ता था, इसीलिए उसके खिलाफ क्या की? साजिश की गौरी के साथ मिलकर। और यहाँ पर जीत किसकी हुई? यहाँ पर गौरी जीत गया, ठीक है। और यहाँ पर गौरी डिफीट हुआ, हारा था, ठीक है। और फिर तीसरी लड़ाई किनके बीच में हुई थी? फिर वही बात है ना, जो जयचंद पृथ्वीराज चौहान का नहीं हुआ तो गौरी का क्या होगा, ठीक है। गौरी ने कहा ये मेरा क्या होगा, तो गौरी किसका सगा था, उसने उसी को उड़ा दिया जयचंद को। नेक्स्ट है first state to implement Saur Sujala Yojana is, यानी कि सौर सुजला योजना को लागू करने वाला पहला राज्य इनमें से कौन सा है, बताइए। देखो सौर सुजला बोल रहे हैं तो किससे रिलेटेड है? सोलर एनर्जी से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? सोलर एनर्जी से रिलेटेड है। हाँ बिल्कुल, संयुक्ता के पिताजी, ठीक है। आंसर करो इधर क्या होगा, आंसर करो इधर क्या होगा। कुछ लोग बोल रहे हैं मैम उत्तराखंड है, कुछ लोग बोल रहे हैं मैम गुजरात है, लेकिन आंसर तो कुछ और ही चल रहा है। आंसर कह रहा है छत्तीसगढ़। कहाँ पर है ये? छत्तीसगढ़ में, ठीक है। कहाँ पर सबसे पहले शुरू हुआ? छत्तीसगढ़ में हुआ। किसका? सौर सुजला योजना का सोलर एनर्जी से रिलेटेड है, ये सौर ऊर्जा से संबंधित है। Next question, Strait of Malacca separates which two land masses. ये क्वेश्चन मैं तुम्हें एक बार पहले भी करा चुकी हूँ, बहुत ही आसान है। मलक्का का जो स्ट्रेट है वो कौन से दो बड़े बड़े लैंड मासेस यानी कि बड़ी बड़ी दो भूभागों को अलग करता है? बताइए आंसर क्या होगा। मलय पेनिनसुला यानी कि मलय प्रायद्वीप और सुमात्रा का इंडोनेशियाई द्वीप, अफ्रीका और यूरोप, भारत और श्रीलंका, या फिर उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका। बताइए आंसर यहाँ पर क्या होगा।
बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर क्या होगा? मलय प्रायद्वीप और सुमात्रा का इंडोनेशियाई द्वीप। नेक्स्ट है who among the following is not a component of monetary policy in India. इनमें से कौन सा भारत में मौद्रिक नीति का एक घटक नहीं है? Repo rate, moral suasion, credit rationing या फिर पब्लिक डेप्ट। बताइए आंसर क्या होगा? यानी कि रेपो दर, नैतिक दबाव, क्रेडिट राशनिंग या फिर सार्वजनिक ऋण। सार्वजनिक ऋण लेने का काम किसका है? ये तो भाई सरकार की जो राजकोषीय नीति है, राजकोषीय नीति है यानी कि फिजिकल पॉलिसी, उसका पार्ट है। किसका पार्ट है? पब्लिक डेप्ट है मैम, ये फिजिकल पॉलिसी का पार्ट है, मॉनेटरी मौद्रिक नीति का नहीं है। बाकी ये तीन कैसे हैं? ये मौद्रिक नीति है। कैसे हैं ये? मॉनेटरी पॉलिसी के पार्ट है। इनको मॉनेसी मॉनेटरी पॉलिसी कौन बनाता है? मैम बनाता है आरबीआई, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हमारा केंद्र। और फिस्कल पॉलिसी कौन बनाता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यानी कि भारतीय सरकार। और भारतीय सरकार के लिए भी कौन सा? फाइनेंस मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री यानी कि वित्त मंत्रालय। ठीक है, भारत सरकार मतलब वित्त मंत्रालय। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा फोर्थ, यानी कि पब्लिक डेट। नेक्स्ट है who is known as the father of Indian unrest, यानी कि भारत अशांति के जनक के रूप में, भारतीय अशांति के जनक के रूप में किसको माना जाता है? अनंत सिंह, बाल गंगाधर तिलक, भगत सिंह या फिर दादा भाई नौरोजी। आंसर करें क्या होगा? आंसर करें क्या होगा? सबसे पहले आंसर आया विवेक पटेल का, परवीन का, हर्षिल का। बहुत अच्छे, एकदम सही। करेक्ट आंसर क्या होगा? बाल गंगाधर तिलक। इन्हें क्या कहा जाता है? भारतीय अशांति के जनक यानी कि father of Indian unrest, father of Indian unrest. Next देखते हैं, सी ए डी स्टैंड्स फॉर। जल्दी से बताइए सी ए डी का फुल फॉर्म क्या है? सी ए डी का फुल फॉर्म क्या है? कई बार गूगल ट्रांसलेट कुछ भी ट्रांसलेट कर देता है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ये बेसिकली जो डिज़ाइनिंग वाले लोग होते हैं, जो ऑटोमोबाइल्स, कार वगैरह ये सब डिज़ाइनिंग करते हैं, वो इसका यूज़ करते हैं। ये क्या है? Computer aided design, computer aided design यानी कि सी ए डी। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following was invented by sir Humphry Davy. Answer करिए यहाँ पर क्या होगा। अच्छा, यहाँ पर ना कुछ लोग फंसेंगे, मैं तब बताऊंगी कैसे फंस रहे हैं। इनमें से कौन सा आविष्कार सर हम्फ्री डेवी ने किया था? आंसर करिए इधर क्या होगा। हर्षिल बोल रहे हैं मैम सी है, देवाशीष बोल रहे हैं मैम एक्सरे है। अच्छा देवाशीष, अब तो मैंने देख लिया बेटा, अब तो दिख गया है, अब चाहे आप डिलीट कर दो, नहीं हो सकता। परवीन कह रहे हैं मैम सेफ्टी पिन, हर्षिल बोल रहे हैं मैम लैंप, हर्षित बोल रहे हैं एक्सरे। तुम्हें ये हाईलाइटेड दिख गया तो तुमको लगा कि ये हो सकता है। ये ना मुझसे गलती से हाईलाइट हो गया था, फिर मैं इसको हटा रही थी, फिर मैंने सोचा कि छोड़ो कोई बात नहीं, चलने दो, देखते हैं बच्चे कैसे रिस्पॉन्स करते हैं। तो उम्मीद पे खरे निकले, लेकिन करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा सेफ्टी लैंप। इन्होंने किसकी स्थाप, किसका आविष्कार किया? लैंप का आविष्कार किया। अच्छा, एक्सरे का आविष्कार करने वाले कौन थे? एक्सरे का आविष्कार करने वाले कौन से? आंसर करो देवाशीष, तुम आंसर करो सबसे पहले। बहुत अच्छे अमन, एकदम सही। रॉटिनजन, रॉन्टजन, इन्होंने किसका आविष्कार किया? एक्सरे का किया। ठीक है, नेक्स्ट क्या होगा? Which neighbouring country of India is also referred as Drukgyal. Drukgyal नाम का इनमें से कौन सा, कौन से हमारा पड़ोसी देश है जिसका नाम ड्रकयूल नाम से भी जिसको जानते हैं? म्यांमार, मालदीव्स, भूटान या फिर अफगानिस्तान। बताइए इधर क्या होगा आंसर, बताइए इधर क्या होगा आंसर। अच्छा, इसी के साथ ये और बता देना, दशैन नाम का जो एक त्योहार है वो कौन से हमारे पड़ोसी देश में मनाया जाता है? कौन से हमारे पड़ोसी देश में मनाया जाता है? आंसर आ रहा है बहुत अच्छे, एकदम सही। आशीष का सही है, ठीक है, भूटान बिल्कुल सही, यश का सही है, भूटान। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा भूटान। अच्छा, ये जो ड्रकयूल इसको क्यों बुलाया जाता है? इसको बोला जाता है, इसका मतलब क्या है? ड्रकयूल का मतलब है land of thunder dragon, land of thunder dragon. तो आपने देखा होगा चाइना, भूटान, इस तरफ ड्रैगन का काफ़ी क्रेज़ है, ठीक है। ये चाइना वाले तो अपनी फ्लैग में ड्रैगन बना के रखते हैं, ये हर चीज़ में ड्रैगन बना के रखते हैं जो मुंह से आग छोड़ता है, ये खुद भी वैसे ही है, ठीक है। तो आंसर करेक्ट क्या होगा? भूटान आंसर करेक्ट होगा। अब मैंने आपसे पूछा दशैन कहाँ पर मनाया जाता है, दशैन महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, फेस्टिवल, तो ये मनाया जाता है हमारे पड़ोसी देश नेपाल के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, I T C Z का फुल फॉर्म बताइए। I T C Z का फुल फॉर्म बताओ। देवाशीष बहुत अच्छे, एकदम सही आंसर है, करेक्ट। करेक्ट आंसर क्या होगा? Inter tropical convergence zone. देखो थोड़ा आराम आराम से करा रही थी इसलिए ज़्यादा टाइम लग गया, अब फटाफट करते हैं क्योंकि क्लास का टाइमिंग ऑलरेडी अप चल चुका है, तो मैं नहीं चाहती कि मैं ज़्यादा टाइम लूँ, क्योंकि ऑलरेडी देखो मैं आती भी थोड़ी सी लेट भी वैसे भी हो जाती हूँ, ऊपर से फिर पिंकी मैम की क्लास काफ़ी लेट तक चलती है तो इसलिए मुझे भी क्लास लेट चलानी पड़ती है। फिर साहिल सर की क्लास आ जाती है मेरे बाद, तो मैं चाहती नहीं कि मैं किसी और की क्लास के बीच में स्टूडेंट्स को रोक के रखूं। तो जल्दी से फटाफट ख़त्म कर लेते हैं। डोल ड्रम प्रेशर बेल्ट कहाँ पर लाई करती है, किसके बीच में स्थित है? Five degree north to five degree south, यानी कि पाँच डिग्री उत्तर से लेके पाँच डिग्री दक्षिण तक। उसके बाद पैंतीस डिग्री से लेके साठ डिग्री, उसके बाद ये आपके ऑप्शन दिए हुए, आंसर क्या होगा? अरे नहीं अमन, सर की क्लास होती है ना, ऐसे नहीं कर सकते, ऐसे अच्छा थोड़ी लगता है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा? पाँच डिग्री नॉर्थ से लेके पाँच डिग्री साउथ तक। नेक्स्ट है, at which of the following stadium Sachin Tendulkar scored his hundred international century, यानी कि निम्नलिखित में से किस स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर ने अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाया? आंसर क्या होगा? Wankhede stadium, Shere Bangla stadium, Shahid Chandu stadium या फिर बाराबती स्टेडियम। वानखेड़े, वानखेड़े याद आते ही एक ही बंदा याद आता है, शाहरुख खान। बताइए आंसर क्या होगा यहाँ पर? बहुत अच्छे देवाशीष, एकदम सही, बिल्कुल सही। विवेक वानखेड़े नहीं होगा। हर्षिल कह रहे हैं बी, अमन आदित्य कह रहे हैं शेर बांग्ला, बिल्कुल सही। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा शेर बांग्ला स्टेडियम कहाँ पर है? तो ये है आपका ढाका बांग्लादेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फटाफट भागते हुए, ठीक है, फटाफट सेशन ओवर भी करना है। With whom Verghese Kurien is associated, इनमें से किसके साथ में वर्गीस कुरियन संबंधित हैं? Indigo revolution, white revolution, yellow revolution या फिर ग्रीन रेवोल्यूशन। आंसर इधर क्या होगा? आंसर इधर क्या होगा फटाफट बताओ। आंसर होगा मैम इधर व्हाइट रेवोल्यूशन आपने बताया था, सफेद क्रांति यानी कि श्वेत क्रांति किससे रिलेटेड है? मिल्क प्रोडक्ट और मिल्क से रिलेटेड है। येलो होगी आपकी ऑयल सीड, ऑयल सीड यानी कि तिलहन से, जितने भी आपके सरसों के जो तेल के बीज हैं ऑयल सीड्स, ठीक है, सरसों के, सूरजमुखी के स्पेशली उनसे। ये किससे रिलेटेड है? ये आपका फूड ग्रेन यानी कि वीट से रिलेटेड है, उससे हरित क्रांति है। इंडिगो है हर किसी के लिए ओवरऑल यानी कि ऑल एरियाज में, ठीक है, ऑल एरियाज में। नेक्स्ट है which river is known as Ganga of Italy, इनमें से कौन सा ऐसी नदी है जिसे इटली की गंगा के नाम से जाना जाता है? वोल्गा, दानुबे, राइन या फिर पो। आंसर क्या होगा? बहुत ही ईजी है, करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर? पो नदी मानी जाती है गंगा ऑफ इटली, यानी कि इटली की पवित्र नदी, पवित्र नदी मानी जाती है कौन सी? पो नदी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है? दूध सागर, दूध सागर जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका? आंसर क्या होगा? कर्नाटका, मध्य प्रदेश, केरला या फिर गोवा। आंसर बताइए क्या होगा इधर, आंसर करिए इधर क्या होगा।
बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर क्या होगा? गोवा। आज ही हमने पढ़ा था गोवा में कौन सा पोर्ट है? मुर्मुगांव पोर्ट है। कौन सा है? मुर्मुगांव पोर्ट है गोवा के अंदर। कौन सी नदियां हैं? एक नदी है मांडवी, जिस पर क्या बसा है? जिस पर पंजी या फिर पंजी या फिर पंजिम बोले वो यहाँ पर बसा हुआ है। और दूसरी नदी कौन सी है? जुआरी नदी। नेक्स्ट देखते हैं, त्रिपिटका किसकी पवित्र पुस्तकें हैं? कौन से धर्म की पवित्र पुस्तकों को बोलते हैं त्रिपिटकास? आंसर क्या होगा? आंसर होगा यहाँ पर मैम बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई हैं त्रिपिटकास। और जैन धर्म की जो किताबें हैं, महान किताबें हैं, उनका नाम क्या है? उनका नाम है अगमास। क्या नाम है उनका? अगमास। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। I think question हो चुके हैं ओवर। आज का सेशन यहीं करते हैं ख़त्म। टेलीग्राम चैनल है ये मेरा, यहाँ पर आप ज्वाइन करें शीतल शर्मा जीरो वन पे, और मेरा इंस्टा आईडी है शीतल शर्मा डी ऑफिशियल। ज़रूर बताएं आपको आज की क्लास कैसी लगी। क्लास ओवर होने के बाद में यूट्यूब के उधर कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें कि आपको आज के क्वेश्चन कैसे लगे, आपको क्लास कैसी लगी। और कल ग्यारह बजे क्लास होने वाली है इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट और आर्टिकल्स की, अनुच्छेद और अधिनियम के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम आर्टिकल्स करेंगे और अमेंडमेंट्स करेंगे। तो कल जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ में सुबह ग्यारह बजे और शाम को साढ़े चार बजे जो होगा वो तुम्हें ग्यारह बजे वाली क्लास में बताऊंगी कि शाम को साढ़े चार बजे हम क्या करने वाले हैं। ठीक है, तब तक के लिए thank you so much class, bye bye and take care, have a nice day. मन लगा के पढ़ते रहें, खुश रहें और आसपास के लोगों को खुश रखें। Bye class.